गंदापूर सिटी के अंदर सरकारी असपिताल के अंदर निर्मान कारे चल रहा था और दूसरी मंजिल से पिलर गिर जाने से तीन मजदूर गंभी रूप से घायल होते हैं और अभी वहाँ पे क्या इस्तिती बया कर रही है, सिरफ भी हाद है हमारे इस स्रिपोर्ट के अंदार गंदपुर्ट से टी में सरकारी इस्पताल में चल रहे हैं निर्मान कारे के दौरां दूसरी बिल्डिंग का पिलर गिर गया है हाद्से में मौके पर काम कर रहे तीन मजदूर दबने से गंभी रूप से खायल हो गए तीनोगे लाज प्ले सरकारी इस्पताल में भड़ती कर रहा गया इस दौरां इस्पताल परिसर में अफरा तफरी भी मजग गई है तो पोतवाली धना पुलिस ने बता है कि समाने अस्पताल में इमर्जेंसी रूम के उपर के बिल्डिंग का काम चल रहा था इस दौरां अचानक से बिल्डिंग का एक पिलर कर गया हाथसे में मौके पर काम कर रहे मजदूर, काजी, कॉलोनी निवासी शकीन पुत्र हमिद, मदीना मजज़ित, निवासी आसिफ पुत्र बाबू और बुद्राम पुत्र बसीटा तीनो घायलों को सरकारी अस्पिजाल में भड़ती करवाये गया है जहां पर उनका इलाद चल रहा है, पूछना के बाद में प्यमो दिनेज गुपता तीनो घायल मज़दूरों से मिले और वहीं पुलिस ने तीनो मज़दूरों के बयान तर्च की है पुलिस का कहना है कि तीनो मज़दूरों की हालत खत्रे से बाहर है, साथ ही पुरे मामले की जांच भी की जा रही है वहीं इसी को लेकर के अभी मामला गर्माया हुआ फिलाल देशर्दूने की तमाम बड़ी कबरों के लिए ताहीं बन देखी नुसाइटिंगे साथ